अब आप खरीद सकते हैं Shiv'z Muzic Flute Amazon पर, वो भी किफ़ायती दाम में। इसके साथ आपको मिलेगा एक कैरी बैग, एक बांसुरी और लिखा हुआ मैनुअल। नमस्कार दोस्तों, आप मेरे पीछे कुछ FLUTES देख रहे हैं और वो कवर भी है, वो मेरे एडवर्टाइजमेंट के लिए है। तो ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को कई सारे डाउट्स होते हैं कि हम FLUTES कौन सी लें, कौन सी स्केल की होनी चाहिए, कितने बजट की होनी चाहिए, बेस Flute लें या फिर Medium FLUTES लें, FLUTES कितने तरह की होती हैं। तो ये सब डाउट्स आपके इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो आप ये वीडियो लास्ट तक देखिए और कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि म्यूज़िक में 12 तरह की स्केल्स होती हैं। ओके दोस्तों, A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp. ये अपनी 12 स्केल्स हो गई। ए से लेकर जी और 5 इसमें शार्प होते हैं, बी और ई को छोड़कर 5 शार्प सबके होते हैं। तो इस तरह से 7 Natural प्लस 5 शार्प, 12 तरह की स्केल्स होती हैं। जो लोग म्यूज़िक को थोड़ा प्रैक्टिस कर रहे हैं वो जानते होंगे, है ना। अब इसके बाद देखिए क्या होता है कि जो FLUTES हैं हमारी वो दो साइज़ में आती हैं। एक होता है Medium FLUTES, एक होता है बेस FLUTES। Medium का मतलब क्या है कि उनका जो साउंड होगा, उसकी जो फ्रीक्वेंसी होगी वो थोड़ी हाई होगी। ओके दोस्तों, Medium FLUTES अपनी शुरू होती हैं 12 या 12.5 इंचेस से और वो जाती हैं 19 इंच तक। तो 19 इंच से जितनी भी छोटी बांसुरी हैं वो अपनी Medium साइज़ में आ जाएंगी। तो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये है अपनी C Natural, C Natural 19 inch की। अब इससे जितनी भी छोटी बांसुरी होंगी वो सब Medium में ही आएंगी। ठीक है दोस्तों, जब हमारी सी से लेकर ऑक्टेव ख़त्म हो जाएगी, C Natural से लेकर बी Medium तक, C Natural Medium से लेकर बी Medium तक, ये हमारी होगी Medium ऑक्टेव। एक ऑक्टेव में 12 स्वर होते हैं जो मैंने आपको बताया। सभी बांसुरी हमारी कवर हो जाएंगी। तो जैसे जैसे हम पीछे की साइड जाएंगे, C Natural, फिर सी से पीछे आएगा हमारा C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, ऐसे लेकर बी तक आएगा। ठीक है दोस्तों, फिर बी खत्म होने के बाद फिर से शुरू हो जाता है नेक्स्ट ऑक्टेव। तो दोस्तों वहाँ से फिर स्मॉल FLUTES हो जाती हैं, लेकिन वो ज़्यादा हम यूज़ नहीं करते। जो स्टैंडर्ड FLUTES हैं वो हम Medium से ही शुरू करते हैं, बी Natural से C Natural तक। बी Natural का साइज़ अप्रॉक्स 12 टू 12.5 इंचेस होता है। C Natural का साइज़, स्टैंडर्ड साइज़, वो होता है 19 इंच, 19 इंच का।
ठीक है दोस्तों, ये हो गई हमारी Medium FLUTES की बात। अब C Natural से जब हम ऊपर की तरफ जाते हैं, ऊपर का मतलब क्या है कि जब हम साइज़ बड़ा करेंगे, 19 इंच के ऊपर हम जाएंगे, जैसे 20, 21, 23, 26, 29 इस तरह से, तो उनको हम बोलते हैं बेस FLUTES। बेस और Medium में सिर्फ फ्रीक्वेंसी का फ़र्क होता है। तो जितना ज़्यादा Flute का साइज़ होगा, जितना ज़्यादा डायमीटर होगा, उतना ही उसमें बेस साउंड निकल के आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये छोटी FLUTES छोटी है और उसका डायमीटर भी कम है, थोड़ी लंबी है, डायमीटर बढ़ता जाएगा। डायमीटर मतलब कि इसकी जो गोलाई है, इसका जो ये, ये वाला क्रॉस सेक्शन है, इसकी बात मैं कर रहा हूँ। तो जैसे आप ये Flute देखेंगे, ये है अपनी ई बेस, तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो डायमीटर है वो बड़ा होगा। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से डायमीटर और जो लेंथ है वो डिपेंड करती है कि आप Medium Flute ले रहे हैं या फिर बेस Flute ले रहे हैं। अब मैं आपको दोनों का साउंड सुना देता हूँ। जैसे मान लीजिए ये है अपनी E Medium. ठीक है दोस्तों, E Medium का साइज़ होता है 15 टू 16 इंच, ये थोड़ा आगे पीछे वेरी कर सकता है। Medium का साउंड होगा, इसका मतलब फ्रीक्वेंसी थोड़ी हाई होगी, साउंड पतला आएगा। जैसे मैं आपको इस पर सरगम सुना के बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये है सरगम E Natural Medium स्केल पर। अब सेम सरगम मैं आपको ई बेस Flute पर सुनाता हूँ। इसकी लेंथ होती है 31 इंच के अप्रॉक्स। ओके दोस्तों, तो जो हमारी बेस FLUTES होती हैं उनका जो साउंड निकल के आता है वो सूदिंग साउंड होता है, लो फ्रीक्वेंसी का। जैसे मान लीजिए आप बैकग्राउंड में चलाना चाह रहे हैं, कोई मेडिटेशन कर रहा है, तो उसके लिए आपको म्यूज़िक चाहिए, म्यूज़िक प्ले करना है, तो आप बेस FLUTES स्टार्ट कर सकते हैं। बेस FLUTES अपनी बी, बी बेस से स्टार्ट होकर सी बेस तक जाती हैं। बी बेस की लेंथ होती है अप्रॉक्स 20.5 इंचेस, क्योंकि जो C Natural Medium है वो है 19 इंच। तो अब 19 इंच से जितनी भी बड़ी होंगी, यानी कि सी से हम पीछे की तरफ आएंगे, सी हो गया ये, फिर यहाँ पर बी Natural, फिर ये ए शार्प, फिर ये ए Natural, तो पीछे की तरफ साइज़ बड़ा होता जाएगा। जैसे हमारी ये C Natural है, इसके बाद ये ए बेस है, फिर ये जी बेस है और ये है अपनी ई बेस। ठीक है दोस्तों, तो इस तरफ हम जाएंगे साइज़ बड़ा होता जाएगा, इस तरफ हम आएंगे तो साइज़ छोटा होता जाएगा। ये है C Natural भी अपना Medium में काउंट होता है। यहाँ से अपनी Medium FLUTES, इसके इस तरफ है अपनी बेस FLUTES। ठीक है दोस्तों, अब बात आती है कि बिगिनर्स कौन सी FLUTES लें। तो एक बात ये होता है कि जो कॉन्सेप्ट है वो सबका सेम होता है कि आप बेस FLUTES भी ले लें, Medium भी ले लें, सबका जो प्रिंसिपल है, जो सिद्धांत है वो एक तरीका का ही है। अब वो डिपेंड करता है आपकी चॉइस पर, ठीक है, कि आपको किस तरह का साउंड चाहिए। अगर आपको पतला साउंड, साउंड चाहिए तो आप Medium FLUTES लीजिए, आपकी जो लेंथ है 19 इंच से कम हो जाएगी। और अगर आप थोड़ा साउंड वैसा चाहते हैं, सूदिंग साउंड, तो आप जी बेस तक ले सकते हैं। जो बिगिनर्स होते हैं वो जी बेस तक ईजिली बजा सकते हैं। जैसे ये हमारी है जी बेस, इसकी लेंथ होती है 26 इंच। तो जैसे आप इसको प्ले करेंगे, इसका जो होल्स का डिस्टेंस है वो इतना ज़्यादा नहीं है कि बिगनर्स ना बजा पाएँ, तो आपको थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा, इसके साथ आप बजा पाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो बिगिनर्स जो है वो 26 इंच तक प्ले कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप थोड़ा टाइम हो गया है, आपको कॉन्सेप्ट समझ में आने लगे हैं, फिर आप जी बेस से नीचे भी ले सकते हैं। जैसे जी बेस से नीचे आएगा हमारा F sharp bass, F bass, E bass, D sharp bass, D bass. तो इनका प्राइस भी बढ़ता जाएगा उसके अकॉर्डिंग, क्योंकि जो डायमीटर है, जो लेंथ है, वो सब बढ़ती जाती है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे ही मैं आपको C Natural का भी साउंड सुना देता हूँ एक बार। ये है हमारी C Natural Medium, जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ होती है। सबसे ज़्यादा यूज़ इसलिए होती है क्योंकि इसका जो साइज़ है, इसका जो डायमेंशन है वो बीच का होता है, यानी कि Medium FLUTES में होता है। इससे छोटी भी FLUTES होती हैं, इससे बड़ी भी FLUTES होती हैं, तो इसलिए ये ज़्यादा लोग प्रेफर करते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये ही लेना है आपको। ठीक है दोस्तों, और बाकी सारी लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, आपको जो मन करे वो आप लीजिए। और अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप C Natural Medium से ही स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये है अपनी C Natural Medium। इसकी जो लेंथ होती है वो है 19 इंच। ठीक है दोस्तों, तो मैंने आपको टाइप्स बताए FLUTES के कौन-कौन सी होती हैं, तो एक बार फटाफट से रिवाइज कर लेते हैं। Medium FLUTES, bass FLUTES. Medium मतलब 19 से कम, बेस मतलब 19 से ज़्यादा। तो जो 19 है वो भी अपना Medium में काउंट होता है। 19 से जब हम आगे बढ़ेंगे तो नेक्स्ट साइज आएगा 20.5 इंच, जो होता है बी बेस। तो बी बेस की थोड़ी सी लंबाई इतनी हो जाएगी, फिर ए बेस की और, जी बेस की और, ई बेस की और, F bass, D bass, C bass. तो ऐसे अपनी सबसे जो लार्जेस्ट बांसुरी होती है वो होती है 36 इंच की, जो कि है सी बेस। तो 36 इंच से आप 12 इंच तक कोई सी भी Flute ले सकते हैं। फ़र्क किसका है कि मैं आपको बता चुका हूँ, जो होल्स का डिस्टेंस है वो बढ़ता जाएगा, जितनी बड़ी आप लेंगे तो जी बेस तक आप बिगिनर्स हैं तो आप बजा सकते हैं। बाकी अगर आपकी फिंगर सेट है Flute पर तो आप ई बेस भी ट्राई कर सकते हैं, एफ बेस भी ले सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं और आपको फिर आपको साउंड डिसाइड करना है कि आपको किस तरह का साउंड चाहिए, सूदिंग साउंड चाहिए या फिर जो, अ, Medium साउंड है थोड़ा हाई फ्रिक्वेंसी का है वो टाइप का चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपना डिसाइड कर सकते हैं। बाकी जो बजट है आपका, बजट पर भी डिपेंड करेगा कि आप किस तरह का लेना चाहते हैं। बेस FLUTES थोड़ी महंगी होती हैं और जो Medium FLUTES हैं वो थोड़े अपने बजट में होती हैं, तो आप आपके अकॉर्डिंग डिसाइड कीजिए। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको कोई डाउट है तो दिए हुए नंबर पर आप मेरी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, वो आपको सारे डाउट्स क्लियर कर देंगे। Thank you.